हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी दोस्त सुवर्णा और आज हम देखने वाले हैं रानबाजार वेब सीरीज का लास्ट एंड बेस्ट एपिसोड का review. और जिन दोस्तों ने मेरे पहले एपिसोड्स नहीं देखे हैं उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी है, उस पर जाकर आप बाकी के एपिसोड्स देख सकते हैं। और दोस्तों, review देखने के बाद मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाना भूलिएगा नहीं। तो चलिए देखते हैं 10 नंबर के इस एपिसोड में क्या होता है। इसका नाम है रानबाजार। पिछले एपिसोड में हमने देखा था मोकाशी को जो आउल मिला था वेटर के घर से, उसमें उसे एक पेन ड्राइव मिलता है और उसमें साईजी के मौत के दिन की सब रिकॉर्डिंग उसे मिलती है और उसमें उसे पता चलता है कि एक पंजाबी आदमी माने के संग उनके रूम में आता है और वो उन्हें बताता है कि इलेक्शन के पहले एक धमाका होना चाहिए और लक्ष्मी नगर जैसे भीड़ वाले जगह पर हम ब्लास्ट करेंगे तो करीबन 20 लोग तो मारे जाएंगे और सब लोग नाइक की सरकार पर गुस्सा हो जाएंगे और हमारा जीत का रास्ता आसान हो जाएगा। साईजी पाटिल को ये बात ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, पर वो शांत बैठते हैं और माने के संग पंजाबी आदमी वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि मोकाशी बहुत डिस्टर्ब हो गया है क्योंकि उसकी बीवी और बच्ची को उसने ऐसे ही बॉम्ब ब्लास्ट में बॉम्ब ब्लास्ट की वजह से खोया था और उसे पूरा विश्वास हो जाता है कि ये पॉलिटिशियन लोग ही अपने स्वार्थ के लिए लोगों की बलि चढ़ाते हैं। और अगले फुटेज में हम देखते हैं कि 2002 और 2004 रूम के बीच एक दरवाज़ा है और उसमें से आयशा ही साईजी के रूम में आई थी और उसने उसके आने से आने से पहले साईजी पाटिल ने वायग्रा की गोली भी खा ली थी। और उसके बाद साईजी और आयशा इंटीमेट हो जाते हैं। तभी साईजी पाटिल के फ़ोन पर किसी का कॉल आता है, पर वो आयशा के साथ जोश में होने की वजह से फ़ोन उठाती नहीं है और फ़ोन कैमरे के पास गिर जाता है और वही रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है। ये सब देखकर मोकाशी को बहुत बुरा लगता है क्योंकि आयशा ने उसे झूठ बोला था कि वो साईजी के रूम में नहीं गई थी। उसके बाद मोकाशी राव साहब का राव साहब को कॉल करके उन्हें एक अनजान जगह पर बुलाकर वो रिकॉर्डिंग दिखाता है। तब राव साहब बोलते हैं कि इस फुटेज फुटेज की एक ही कॉपी है ना? तब मोकाशी बोलता है हाँ, सिर्फ एक ही कॉपी है। उसके बाद राव साहब उस पेन ड्राइव को लेकर सीएम नाइक के बंगले पर जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अप्पा देवेकर उन दो पत्रकारों को स्टोरी बताते बताते रुक जाते हैं। तब पत्रकार बोलते हैं कि कि पर हमें एक कहानी प्रूफ करने के लिए कुछ प्रूफ तो चाहिए। तब अप्पा बोलते हैं कि उस फुटेज की एक कॉपी मेरे पास भी है और पत्रकार शॉक हो जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि राव साहब सीएम को वो टेप देते हैं। तब सीएम बहुत खुश हो जाते हैं और बोलते हैं कि मैं जल्द ही तुम्हें मुंबई का पुलिस कमिश्नर बना दूंगा। आगे हम देखते हैं कि उस फुटेज की दूसरी कॉपी मोकाशी अप्पा को देते हैं और अपने अड्डे पर जाता है। जाते वक्त उस पर हमला होता है, पर मोकाशी उससे निकलकर अपने अड्डे पर जाता है। तब उसे राव साहब का कॉल आता है और वो बोलता है बोलते हैं कि मैं तुम्हारी केस को दबा दूंगा, बस आयशा को ख़त्म करो। ये सुनकर मोकाशी गुस्सा हो जाता है और राव साहब को गालियाँ देता है और कॉल कट करता है। उसके बाद राव साहब नाखुश होकर किसी को कॉल करते हैं और इधर मोकाशी आयशा के रूम में जाकर उसे किस करता है और गालियाँ देता है क्योंकि उसने झूठ बोला था कि वो साईजी के रूम में नहीं गई थी।
तब आयशा बोलती है, मैंने साईजी पाटिल को नहीं मारा है, उनकी हलचल अचानक बंद हो गई इसलिए मैं डर गई और वहाँ से भाग गई, और मैंने आपसे झूठ इसलिए बोला क्योंकि मुझे लगा आप मुझे छोड़कर जाओगे। तभी हम अगले सीन में देखते हैं कि प्रेरणा ताई के 42 और यूएस यूसुफ पटेल के 12 एमएलए इस सरकार को छोड़ नाइक के सरकार में जाते हैं और प्रेरणा ताई की प्रजावादी पार्टी डेढ़ दिन में ही गिर जाती है और नाइक सीएम पद की और प्रेरणा ताई डेप्यूटी सीएम पद की शपथ लेती है। अगले सीन में देखते हैं कि लड़कियां बेचने वाला बेचने वाला अन्ना मोकाशी और आयशा के रूम में जाता है, मोकाशी और आयशा के रूम में जाता है और दो बार गोलियां चलाने की आवाज़ हमें आती है और अन्ना नीचे आता है। ये सब कहानी सुनकर सुनाकर पत्रकार अप्पा देवेकर वो पेन ड्राइव उन पत्रकार पत्रकारों को देने के लिए एक ट्रंक निकालते हैं जिसमें एक चाबी होती है। तभी उनको हार्ट अटैक आता है। वो पत्रकार उन्हें बेड पर लिटाकर चाबी कहाँ की है ये पूछते हैं और एम्बुलेंस को कॉल करते हैं, पर तभी अप्पा की आंखें बंद होती है और इसी सीन पर इस एपिसोड का दी एंड हो जाता है। तो दोस्तों, इस सीरीज देखने के बाद बहुत सारे सवाल हमारे मन में आते हैं, जैसे कि रत्ना का क्या हुआ, आयशा और मोकाशी मारे गए क्या, अप्पा मेरे मरे या नहीं। दोस्तों, मुझे लगता है इस सीरीज का सीक्वल आने वाला होगा तो अप्पा को जिंदा रहना ही होगा, है ना। तो चलिए दोस्तों, आपको ये सीरीज़ कैसी लगी ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और जल्दी आऊँगी एक नई सीरीज़ लेकर। तब तक के लिए आपकी दोस्त सुवर्ण को भूलिएगा नहीं। Bye bye.